आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello, so the given question is why is Poliomyelitis called infantile paralysis? कि Poliomyelitis को हम infantile paralysis क्यों बोलते हैं? तो सबसे पहले देखते हैं कि Poliomyelitis क्या होता है। Poliomyelitis या फिर हम इसको नॉर्मल वर्ड में पोलियो बोल देते हैं। ये एक वायरल डिजीज है। कौन कॉज करता है इसको? वायरसेस, ठीक है। कौन सा virus? Polio virus. Polio virus इसको कॉज करता है। पोलियो वायरस को या फिर हम बोल देते हैं इंटेरो, इंटेरो वायरस। ये एलिमेंट्री कैनाल के थ्रू एंटर करता है, ठीक है। तो पोलियो वायरस इसको कॉज करता है। तो इसमें क्या होता है कि नर्वस सिस्टम की इन्फ्लामेशन हो जाती है, नर्वस सिस्टम की इन्फ्लामेशन हो जाती है। उसके बाद एक स्केलेटल मसल हमारा परमानेंटली डैमेज हो जाता है, ठीक है। तो जिसको पोलियो की इन्फेक्शन होती है उसका एंड में ऐसे हो जाता है, उसके अपने स्केलेटल मसल ही इतने वीक हो जाते हैं, वो उसके प्रॉपरली काम नहीं कर पाते। तो हमें सभी को बचपन में पोलियो ड्रॉप्स मिली हैं। ये पोलियो ड्रॉप्स क्या हैं? ये वैक्सीन है, ठीक है। हमें वैक्सीन मिली है कि ताकि हमें ये इन्फेक्शन ना हो सके, कि हमारे बॉडी में इसके अगेंस्ट इम्यूनिटी आ जाए। तो इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि Poliomyelitis को हम infantile paralysis क्यों बोलते हैं। इसको हम infantile paralysis इसीलिए बोलते हैं क्योंकि ये इन्फेंट्स को अटैक करता है ये virus. It attacks infants. Infants यानी कि जो छोटे बच्चे होते हैं उनको अटैक करते हैं, इसलिए इसको infantile paralysis बोलते हैं। पैरालिसिस यानी कि हमारी जो बॉडी है वो पैरालाइज हो जाती है। हमारे अब जो बॉडी का नर्वस सिस्टम डैमेज हो गया तो उस बॉडी में सेंसेस नहीं रहती, सेंसेशंस नहीं रहती, वो पैरालाइज हो जाती है। So I hope this clears your doubt. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।